Hey guys, this is me lovejeet arora. Welcome to the TECH Queen channel. Okay, so इस लेक्चर के अंदर हम लोग बाइनरी फाइल कर रहे हैं ना? ओके ओके सो जब हम बाइनरी फाइल यहाँ पर कर रहे हैं तो जो लास्ट हमारी क्लास थी उसमें हमने जस्ट इंट्रो देखा था और मैंने आपको ये बताया था कि पिकल मॉड्यूल क्या होता है, पिकलिंग क्या होती है, उसमें अनपिकलिंग क्या होती है, डम और लोड फंक्शन दोनों क्या काम करते हैं और कैसे करते हैं, राइट। तो मीन्स टू से कि आपको राइट एंड रीड करना आ गया है अगर आपने लास्ट क्लासेस देखी होंगी तो। सुपर कूल। जब हम इसमें राइट कर रहे हैं तो हम पिकल मॉड्यूल जो हमारा हम यूज़ करेंगे बाइनरी फाइल के लिए, तो उसमें डम फंक्शन का यूज़ करते हुए ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी जब हमें फाइल में कोई भी डेटा राइट करना है। Super cool, super cool, super cool. Read की बात हो रही है, रीड की बात हो रही है तो इट मीन्स टू से कि जब आपको रीड करना है डेटा, आ, हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं लोड फंक्शन। ठीक है, कौन सा फंक्शन? Load function. अब देखो जो लास्ट क्लास थी ना उसमें मैंने आ, जो है आपको सिर्फ बताया था कि हम डेटा कैसे एंटर एंटर करते हैं। जैसे अभी मैंने यहाँ सामने लिखा भी हुआ है वन बाय वन। मीन्स हम क्या करते हैं कि हम अपनी फ़ाइल है ना जो मीन्स टू से कि जो हमारी फ़ाइल है ना, जैसे हम यहाँ पर आए तो इसमें देखिए क्या चीज़ हो रही है, बहुत ही ध्यान से। पहले फ़ाइल को ओपन कर लिया डब्ल्यू बी के अंदर, देन आपने एक एक करके डेटा को डाला है। तो पहले आपकी ये वाली लाइन है, फिर ये, फिर ये, फिर ये एंड सो ऑन, आपने एक एक करके डेटा को डंप किया है। ठीक है, अब आपको ऐसे करने की ज़रूरत नहीं है कि बार बार you need to use dump function again and again. No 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 no. आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर लूप का यूज़ कर सकते हो ना। जब आपको कोई चीज़ बार बार करनी है तो हम इतने एफर्ट क्यों लगाएं, हम उसको लूप की सहायता से कर सकते हैं, राइट right? तो मैं क्या करूँगी, या तो यहाँ इन्फिनिटी लूप चलाओ यूज़र की चॉइस तक, या फॉर लूप चलाओ वो भी यूज़र की चॉइस तक। ठीक है, इन्फिनिटी में आपको अंदर चॉइस, वाइल लूप के अंदर आपको अंदर चॉइस पूछनी पड़ेगी, फॉर लूप में आपको फॉर लूप चलाने से पहले चॉइस पूछनी पड़ेगी। That is up to you, कोई भी लूप यूज़ करो। तो एक बार राइटिंग करें। ओके, यहाँ पर हम डिस्कार्ड करते हैं और सब कुछ रब कर देते हैं जो भी हमने पास पिछली क्लासेस में किया है। इंपोर्ट करते हैं पिकल मॉड्यूल को। ठीक है, दैट्स गुड, ओके फाइन। अब हम क्या करते हैं, डेफ डेफ फंक्शन का नाम क्या रखें। ओके, सो फंक्शन का नाम फन अंडरस्कोर बाय फाइल कर देते हैं। ठीक है, so that's your function name, super cool. Okay, अब हम अपनी फाइल को ओपन करते हैं तो we will be opening our file and it says dot dat file, file by file. ठीक है, सो हम उसमें डंप कर रहे हैं डेटा डब्ल्यू बी। अब मैंने कहा आपके पास दो तरीके हैं, आप क्या करो, आ, या तो बाहर यहाँ पर एक नंबर इनपुट करा लो कि यूज़र को पूछ लो कि तुम्हें कितनी चॉइस चाहिए, अदरवाइज हम यहाँ पर वाइल लूप ही चला सकते हैं। ठीक है, ये आपके ऊपर है, फोर या वाइल। मतलब जब हमें इतनी प्रोग्रामिंग आने लग जाती है आ, इतनी कि आ, मतलब वाइल और फोर की टेंशन नहीं रहती है है ना, कि हम हम जो है लॉजिक के ऊपर फोकस करते हैं कि हमें लॉजिक में क्या इनपुट करनी है चीज़ें, क्या कैसे हमें लॉजिक लगाना है, बजाय इसके कि हम ये सोचें वाइल और फोर, राइट। तो ये आपके ऊपर है, एग्जामिनर जो है मार्क्स नहीं कट करेगा कि अरे इसने वाइल यूज़ कर लिया, बुक में फोर गिवन है, नो नो, है ना, ठीक है, ओके। अब हम क्या करते हैं, एक एक एक, एक हम थॉट बनाते हैं, हम यहाँ पर ऐसा कुछ करते हैं कि आ, बच्चे का बच्चों का नाम और उनके मार्क्स और उनकी सिटी, तीन चीज़ें यूज़र से इनपुट कराते हैं। सुपर कूल, ओके। सो हम नेम करते हैं इनपुट, तो हम कहेंगे एंटर एंटर नेम, ओके, ठीक है, ओके। देन हम क्या करते हैं, input input name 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 name, उसके बाद में हमने कर लिया यहाँ पर मार्क्स। आप इंटीजर में करा लो, फ्लोट में करा लो, that is up to you. So enter marks, ठीक है, and then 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 city, okay cool. So हम इनपुट कराते हैं एंटर सिटी, ठीक है, ओके। सो अब एक लिस्ट लेते हैं और उसमें तीनों चीज़ें टिक टिक कर देते हैं, ओके एंड सिटी, ओके। देखिए अब आपके पास में दो तरीके हैं यहाँ पर। एक चीज़ की आप एक एक करके डम कर दो डेटा अपनी फाइल के अंदर, और आप यहाँ पर ये भी कर सकते हो कि हम नेस्टेड एक इकट्ठा कर लें अपने पास लिस्ट ऑफ लिस्ट, और फिर इस लूप से बाहर जा कर के एक साथ डेटा डम कर दें। अगर आपने प्रीवियस क्लास देखी होगी तो मैंने उसमें थोड़ा सा आपको हिंट या फिर थोड़ी सी चीज़ें कराई थी ट्राई और एक्सेप्ट के बारे में कि रन टाइम एरर आते ही ऐसे एक्सेप्शंस को हैंडल करने के लिए हम ट्राई का यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर ये भी चीज़ आपके हाथ में है क्योंकि आप प्रोग्राम कर रहे हो, that is up to you कि आप उसको कैसे करोगे। ओके, तो मैं दोनों तरीके बता देती हूँ। सबसे पहले वाला ये तरीका करते हैं जिसमें हम एक एक करके रिकॉर्ड्स को डम करेंगे। तो हम पिकल मॉड्यूल को फ़ोन करें एंड डम फंक्शन को बुलाएं, एंड डम क्या करना है, लिस्ट, और किस में करना है जी, फाइल के अंदर, ठीक है। अब यूज़र से उसकी चॉइस पूछ लो, आप कहो कि hey user do you want to enter more data, okay. तो हम यूज़र को यहाँ पर न्यू लाइन करके कह देते हैं इफ़ येस प्रेस वाई और वाई, ठीक है, ओके। तो इफ़ अगर जो यूज़र की चॉइस होती है not in, ठीक है, किसके आ, छोटा वाई या बड़ा वाई के अलावा कुछ होती है, तो आप ब्रेक मार के बाहर आ जाइए ना, ठीक है, ओके, दैट्स सुपर कूल, है ना, ओके। तो अब अपने फंक्शन को एक बार, फंक्शन का नाम क्या था, it's a fun, okay. So function से बाहर आते हैं, Okay, fun file function, and where is our file, I think it is here. Okay, तो ये सारा डेटा ओवरराइट हो जाएगा। See here I am Lovejeet, मैंने कुछ डाला है तो ये ओवरराइट हो जाएगा सारा डेटा जब इसमें डम होगा। तो आपने पहला नाम जब एंटर किया, मैंने कहा कोमल, आ, उसके मार्क्स आए ट्वेल्व, उसकी सिटी है मान लो कोटा, ठीक है। So yes I want to enter more records and then हम कहते हैं एंटर नेम, हम कहते हैं ओम, उसके मार्क्स है एटी नाइन, सिटी है जी उसकी दिल्ली, कहते हैं हाँ। फिर मैंने कहा उमा, उसके मार्क्स है थर्टी फोर, उसकी सिटी है कोलकाता। इतना रिकॉर्ड करें, ठीक है। सो सी हेयर आपके पास में ये रिकॉर्ड आपका इसमें चला गया, ठीक है। हमने एक एक करके डेटा को डंप किया। तो अब आपको पता है कि जब आप एक एक करके डेटा को डंप करते हो, इसको हम क्या करते हैं, सेव कर लेते हैं यहाँ पर। Okay, so this is the way number one, हमने जिससे ये चीज़ की है, मतलब कैसे डंप किया है डेटा को, और ये भी टोटली करेक्ट है, ऐसा नहीं है कि गलत है, ठीक है। ओके ओके, तो अब हम जब इसको में से डेटा को रीड करेंगे तो for the time of reading what we can do, we can def read and by file, binary file, and for reading we need to open the file again, ठीक है। So file, file is just object name, तो आप कुछ भी नाम दे सकते थे। Open, the name of file is file by dot dat and this time the mode will be R B, ठीक है। ओके, तो आर बी मोड हो गया। अब हमें पिकल को बुलाना पड़ेगा। सो पिकल भैया आ जाओ और लोड कराओ डेटा कहाँ से, फाइल के अंदर से। एंड जब आप लोड कराओगे ना डेटा, तो डेटा नाम के वेरिएबल में डाल देना। अब मैं जब इसको प्रिंट करा रही हूँ, ऊपर मैं इस फंक्शन कॉल को हटा देती हूँ, अदरवाइज हमें बार बार डेटा को एंटर करना पड़ेगा। ओके, सो अभी इसने मुझे कुछ भी डिस्प्ले नहीं करा के दिया, एक चीज़ तो हमने इसको कॉल नहीं किया है। ओके, तो हम इसको कॉल करते हैं पहली बात। अब देखिए, अरे इसने तो मुझे सिर्फ पहला रिकॉर्ड याद है पिछली क्लास में क्या हुआ था, अरे भाई लूप यूज़ करना है। अब यहाँ चिंता इस चीज़ की है कि लूप कहाँ तक यूज़ करेंगे आखिरकार, क्योंकि आपने एक एक करके जो है डेटा रखा है अपनी फाइल में, तो आपको एक एक करके निकालना होगा। For that you need loop, और लूप की ज़रूरत जब पड़ रही है तो आपको पता होना चाहिए ना कि आपका लूप कब बंद होगा ना। अब आप कहोगे हमें नहीं पता है, ठीक है लूप इन्फिनिटी चला लेते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। Okay, so it's a true, fine, okay.
हम्म चलाएं इसको, कुछ गड़बड़ तो नहीं होगी? हुई गड़बड़। ऊपर देखें, सारा डेटा रीड हुआ, बट जब हमारा डेटा बंद हो रहा था तो मतलब डेटा नहीं सॉरी फाइल बंद हो रही थी, तो इसने मुझे एंड ऑफ फाइल एरर दे दिया यहाँ पर। अब ये एक्सेप्शन जो जनरेट हुई है, तो ऐसी एरर्स को हैंडल करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं पाइथन के अंदर, हम ट्राई और एक्सेप्ट का यूज़ करते हैं। देखिए ट्राई और एक्सेप्ट उस केस में आते हैं, देखिए आप कोई सॉफ्टवेयर क्रिएट कर रहे हो तो अब उस सॉफ्टवेयर के अंदर क्या हो सकता है कि मान लो आप, आपने भी कभी-कभी ऐसे सॉफ्टवेयर यूज़ किए होंगे कि जब आप मान लो सॉफ्टवेयर को ओपन करते हो तो आप उसके साथ जब काम कर रहे हो तो कोई ऐसे बटन पर क्लिक हो जाना या फिर अचानक से वो सॉफ्टवेयर है जो क्रैश हो जाता है, बीच में ही चलना अचानक से बंद हो जाता है, या फिर किसी पर्टिकुलर बटन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो वो क्रैश हो जाती है ऐप आपकी, है ना। तो फिर वो क्या है, चलते चलते बंद हो जाना, दैट्स कॉल्ड एक्सेप्शन आपके पास में। तो आपका प्रोग्राम सारा सही चला, ठीक है, मतलब चल रहा है सारा, लेकिन फिर रन टाइम एरर जनरेट होगी। और इस बार कौन सी रन टाइम एरर जनरेट हुई है, एंड ऑफ फाइल एरर। तो ये एक्सेप्शन जनरेट हुई है। तो आप चाह रहे हो कि भाई ऐसा अचानक से बंद ना हो, तो जिस हिस्से में आपको लगता है ना कि यहाँ पर कोई एरर आ सकती है, तो what you can do, you can simply use there try, ठीक है। सब ट्राई और ट्राई के नीचे हम एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब भी आपके पास में कोई एरर आएगी ना, जो भी एरर आएगी रन टाइम, ठीक है, तो वो इसके थ्रू एक्सेप्ट कर ली जाएगी और फाइनली आपकी जो आ, मतलब फाइल है उसको क्लोज कर दिया जाएगा, ठीक है। अब मतलब एक्सेप्ट के बाद में आप जो भी लिखोगे ना तो वो एक्शन परफॉर्म होगा यहाँ पर। लेट्स से कि मैं यहाँ पर प्रिंट करती हूँ थैंक यू, ये मैंने किया, ठीक है। तो अब अगर मैं इसको चलाऊंगी तो ये क्या करेगा, सारा डेटा मुझे डिस्प्ले करा देगा and last at the end message is coming which is thank you and there is no error, कोई भी हमें रन टाइम एरर नहीं आई है, ठीक है, ओके। तो ये चीज़ हम कर सकते हैं। तो ये मेरा एक परफेक्टली फाइन कोड जो यहाँ पर हमने किया है, आप अगर बोर्ड में ऐसा लिखेंगे तो बिल्कुल आपका कोई भी नंबर एक भी नहीं काट सकता है, ठीक है, ओके। अब एक बार मैं आगे चलूँ और इसको एक बार सेव कर लूँ यहाँ पर, ताकि मैं आपको इन चीज़ों को एक्सप्लेन कर दूँ। ओके, सो एक बार पीछे चलें, अपने फाइल का मोड डब्ल्यू बी किया है बिकॉज ऑफ कोर्स यू आप अपनी फाइल के अंदर डेटा को राइट करना चाहते हो, सुपर कूल। आप जो है वाइल का यूज़ करते हो इन्फिनिटी लूप, क्योंकि आप अंदर एक चॉइस पूछ रहे होंगे यूज़र से और उस चॉइस के अकॉर्डिंग आप लूप को चला रहे होंगे, और जब वो चॉइस ख़त्म हो जाएगी तो आपने ब्रेक ज़रूर लगाया है, अदरवाइज़ इन्फिनिटी लूप चलता जाएगा, बिल्कुल, है ना। ओके, सो तीन एक चॉइस आप यूज़र से लेते हो, बच्चे का नाम, मार्क्स और सिटी, आप उसको एक लिस्ट में रख लेते हो। तो it is something like that कि अगर मैं इसको कुछ कहूँ तो इट इज़ uh, ऐसा कुछ आपके पास में uh, जैसे नेम आ गया, ठीक है, मार्क्स आ गया, and then the city name, ठीक है। तो ये इसके थ्रू हमने ये एक लिस्ट प्रिपेयर कर लिया, तैयार कर ली। अब आप क्या कर रहे हो, डम फंक्शन का यूज़ कर रहे हो। अब जब डम फंक्शन का जब आपने यूज़ किया, बात को ध्यान से सुनिए, तो ये जो लिस्ट है ना आपके पास में, इसको मतलब what and where, ठीक है, तो what where यानी कि ये डेटा इस फाइल के अंदर जा करके डंप हो गया बोले तो, ठीक है। तो जब आपका डेटा इसमें जा करके डंप हो गया तो बस हो गया काम, ठीक है। अब आप यूज़र से चॉइस पूछो ना यार कि यूज़र और रिकॉर्ड एंटर करने, तो जब तक यूज़र बोलेगा येस तब तक आप ये बार बार चीज़ें करते रहोगे और एक एक करके आप अपनी फाइल में डेटा को डंप करते जाओगे। तो you know that कि जब आपने एक एक करके डेटा को डंप किया है तो निकालते टाइम भी हमें ये चीज़ ध्यान रखनी होगी। आर बी मोड है, अब मुझे पता है कि इस हिस्से में प्रॉब्लम आ सकती है, यानी कि एक्सेप्शन जनरेट हो सकता है, तो उस पर्टिकुलर पार्ट को मैं ट्राई और एक्सेप्ट के बीच में रखूँगी। आप यहाँ पर एक्सेप्शन के बाद में, सॉरी एक्सेप्ट के बाद में आपने एक्सेप्शन लिखा हुआ कहीं कहीं देखा होगा, and specifically in binary file maybe आप लोगों ने ये भी चीज़ देखी हो क्या कि यहाँ पर लिखा हो सकता है, um, यहाँ पर लिखा हो सकता है एंड ऑफ फाइल एरर, क्योंकि जब आपको उस एरर का नाम पता है तो you can give that particular error also, मतलब उसका नाम भी दे सकते हो। बट uh, मैं आपको अभी समझा भी देती हूँ कि मैं क्या कह रही हूँ। बाकी अगर हम इसको देखें तो this is infinity loop, of course इसको कहीं ना कहीं स्टॉप होना पड़ेगा, और कहाँ होगा, पहला डेटा लोड हुआ, डिस्प्ले हुआ, लोड हुआ, डिस्प्ले हुआ, लोड हुआ, डिस्प्ले हुआ, बट जब सारा डेटा ख़त्म हो जाएगा तो फाइल बंद नहीं हुई ना आपकी, तो ये एंड ऑफ फाइल जनरेट कर देगा एरर, रन टाइम एरर। लेकिन हमने यहाँ ट्राई एक्सेप्ट कर रखा है तो एक्सेप्ट होगा एंड then आपकी फाइल क्लोज हो जाएगी अगर कोई रन टाइम एरर जनरेट होगी तो। एंड then आपने thank you का मैसेज सिंपली फॉरवर्ड कर दिया, मतलब प्रिंट करा दिया, ठीक है। अब मैं आपसे ये चीज़ कह रही हूँ कि आप यहाँ पर ये भी कर सकते थे, आप यहाँ पर एक्सेप्ट, आपने एक्सेप्शन लिखा, that's super cool. अगर मैं ये भी करती हूँ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक्सेप्शन का मतलब है सारे तरीके की एरर्स हैंडल हो जाएंगे। And let suppose you know the particular error, like I know that this is end of file error, तो मैं उस एरर का नाम दे दूंगी, क्योंकि बहुत सारे तरीके की एक्सेप्शन होती है, तो आप एक पर्टिकुलर एक्सेप्शन को ही हैंडल कर रहे हो बजाय कि इस सब के। अब यहाँ पर अगर कोई और रन टाइम एरर आई तो वो हैंडल नहीं होगी, सिर्फ end of file error exception है जो हैंडल होगी। ये एक तरीका हुआ। अब आप क्या करो ना यार, आप ट्राई एक्सेप्ट यूज़ करने के बजाय what you can do, आप सिंपली ऐसा कर सकते थे कि जब आप पिकल का यहाँ यूज़ कर रहे हो ना, तो आप एक नेस्टेड लिस्ट ले लो बाहर, ठीक है, और उसके अंदर सारा डेटा आपका लिस्ट ऑफ लिस्ट के फॉर्म में डाल दो। मीन्स टू से कि एक लिस्ट बाहर डिक्लेयर करते हैं, ये फ़ाइल एक लिस्ट बाहर डिक्लेयर हो गई। तो अब अपने क्या करते हैं यहाँ पर हैश के अंदर, अब इसमें आपका डेटा देखो किस तरीके से आएगा, सिंपली ऐसे आएगा, सॉरी ऐसे आपका डेटा इसके अंदर आएगा, है ना। तो इसमें फर्स्ट जो है name comma marks comma city, ठीक है। फिर उसके बाद में इसमें city name comma marks, sorry name name marks city, name marks city, name marks city. तो एक लिस्ट बन गई आपके पास में, नेस्टेड लिस्ट। अब आप क्या कर लो, अब आप जब लूप से बाहर आओगे ना, बाहर आकर के आप एक साथ डम करा दो, और किसको डम करा दो, नेस्टेड को, ठीक है। तो आप ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे में अगर मैं आ, अगर करती हूँ फन पिकल को दोबारा से कॉल, ठीक है, फन बाय फाइल को दोबारा से कॉल करती हूँ एंड अभी मैं इसको रन करती हूँ और इसमें मैं नए नाम डाल देती हूँ। Let's say is Poonam is here, marks are twelve, इसकी सिटी रखते हैं रायपुर, ठीक है। Yes I want more record, मैंने रोहित कर दिया, येस मार्क्स आर ट्वेल्व, और मैंने कोटा कर दिया, yes I want more record, मैंने टोनी कर दिया एंड मार्क्स 89 एंड मैंने पुणे कर दिया and yes I want more record, मैंने रिया कर दिया, ठीक है, एंड मार्क्स 67 एंड मैंने सिटी दिल्ली कर दिया and no now I don't want. तो आपके पास में देखिए इस कदर इस प्रकार से डेटा आपके पास आ गया। देखो लिस्ट ऑफ लिस्ट में ऐसे ही डेटा गया था और ऐसे ही आपके पास में डेटा आ गया। अब ऐसे केस में क्या है कि पहले तो मैं इस कॉल को हटाती हूँ, आपको इतना बड़ा लिखने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ये जो आपने लिखा है ना, मतलब आपने ये जो है ट्राई वगैरह का यूज़ किया, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं होगी इसके अंदर, ठीक है। क्योंकि क्या है कि अगर मैं इसको कट करती हूँ एंड हम्म, अगर देखिए मेरे पास में मैं सिंपली अगर इसको भी करती हूँ ना, लेट से कि मैं आपको कॉल करके बताती हूँ सब सबसे पहले, so like how this is coming, because एक बार डेटा डंप हुआ तो एक बार ही आपने उसको लोड करा लिया, तो इसमें आपका डेटा लिस्ट ऑफ लिस्ट में आ गया। तो बजाय इसके कि if you are using try except try except, तो जब आपको लगे कि एक्सेप्शन जनरेट हो सकता है then you can put, but अब मेरे को नहीं लग रहा क्योंकि मैंने क्या किया है एक ही साथ बाहर आकर के डेटा को डंप कर दिया, तो मुझे बार बार के लिए एक्सेप्शन जनरेट हो रही थी ना लूप के टाइम पर, बिकॉज मुझे पता ही नहीं था फाइल को बंद कहाँ करना है, है ना, because there is no end of line character. तो अब मैंने एक साथ डाला, एक साथ निकाल लिया। अब मैं क्या कर सकती हूँ, यहाँ पर फोर आई एन डेटा, तो मैं यहाँ पर प्रिंट एंड आई, तो अभी क्या होगा मेरे पास में एक एक करके मेरे पूनम ये सारे रिकॉर्ड हैं जो फैच हो जाएंगे। अब इसमें से if you want to search something, यहीं पर आपका सर्च वाला भी हो गया, ये इजी है ना। तो अगर आप यहाँ पे कुछ सर्च करना चाहते हो, लेट से कि if I said I का zeroth number is equals to Riya, तो मैं क्या करूँगी, मैं कहूँगी Hey Riya I found you, ठीक है, it's just a message, you can give here any message and run करेंगे, या हे रिया I found, है ना। uh, रिया की जगह रिया uh, कुमार कर देते हैं तो नहीं आएगा because कोई मैसेज नहीं होगा, है ना। तो ये आपका फाउंड वाला है। खैर फाउंड को हम करेंगे, बट uh, अगर आपको चीज़ें समझ में आई तो मैंने आपको ये चीज़ समझाई है, इसको मैं एक बार कॉपी करूँगी, that's the way number two, ठीक है, जिसमें आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप फॉर लूप का यूज़ करके भी कर सकते हो चीज़ें, राइट। एंड मतलब प्रोग्रामिंग के अंदर ऐसा कुछ नहीं है कि आप एक चीज़ को लेकर के बंधे हुए हो कि ऐसे ही चीज़ें होंगी या चलेंगी, नहीं, आपको जैसे लगता है आप खुद उसको ड्राइव करो, ठीक है। मतलब प्रोग्रामिंग is not like आप बुक में लिखा है या तुम्हारे टीचर ने या मैंने बता दिया। आप जब पीसी के सामने होते हो तो आप उसमें अपना तड़का है जो डाल सकते हो, ठीक है। आपने बस एक बार देख लिया कि ये सब्जी कैसे बननी है, अब आप आ जाते हो जब किचन में तो that's your own style, है ना। हाँ, थोड़ी थोड़ी आप चीज़ें वहाँ से कॉपी करते हो, बट येस आपका वो खुद का क्योंकि कई लोग तो देख करके भी सही नहीं बना पाते हैं सब्जी, है ना, मीन्स प्रोग्राम। ओके, तो I think आप रिलेट कर पा रहे होंगे। तो मतलब कहने का कि आपने ठीक है एक बार चीज़ें सीख ली, अब आप उसके अंदर खुद की चीज़ें हैं जो इनपुट करो, राइट right? अभी आप, आपको लगता है कि आपको फॉर लूप से करना चाहिए, या that's totally cool, you can try it, ठीक है, ओके फाइन। uh, अभी मैं आपको कुछ चीज़ें बताती हूँ। W B, okay, so while true, टिकी टिकी टिकी, तीनों चीज़ें आ गई इसके अंदर। अब मैंने इसमें क्या किया है, एक लिस्ट ऑफ लिस्ट बना लिया। तो जब पूरा पैक तुम्हारे पास में आ गया, जब तक यूज़र की चॉइस होती है तब तक बाहर आकर के ना अपने इस लूप से, तब आपने इसमें डंप कर दिया ना, that's totally fine. क्या किसमें डंप किया, इन that case हमें अगर हम ऐसा भी करते तो भी, तो भी, तो भी टोटली फाइन है, because error नहीं आएगी, हमें पता है, तो हम इसको हटा भी सकते हैं, राइट। I hope ये चीज़ें समझ गए होंगे। अब देखिए ट्राई और एक्सेप्ट, इसका बेसिकली जो यूज़ होता है ना वो कब होता है, इसका बेसिकली यूज़ तब करते हैं जब हमें एक्सेप्शन जनरेट होने का ख़तरा रहता है। मतलब हमें हम लगता है कि हमारा प्रोग्राम में ये जो दो लाइनें ने गड़बड़ कर सकती हैं। जैसे कि हम आ, अगर ऐसा कुछ करें, not only in binary file, in another way also, कि जैसे आ, अगर हमने आ, किसी भी नंबर को डी is equals to, आप यहाँ पर मान लीजिए प्रिंट और आप एट सॉरी अपॉन नाइन करते हो तो that's totally cool. आप कहोगे कि answer which is coming to you, कुछ भी आंसर ऐसे आ रहा है बड़ा सा, ठीक है, ओके। Let's say कि मैंने इसको अगर ज़ीरो से कर दिया, आप कहोगे अरे मैम ये इन्फिनिटी होता है। So the error which is coming, zero division error, this is an exception, right. ऐसे एक्सेप्शंस को हैंडल करने के लिए आप क्या करते हो, उतने पोर्शन को आप ट्राई और एक्सेप्ट के बीच में लिखते हो, ठीक है। तो आपने एक्सेप्ट किया यहाँ पर, ठीक है, और अब आप क्या करते हो, प्रिंट भाई साहब एरर, ठीक है, इट्स जस्ट अ जोक, आप इसकी जगह कुछ भी लिख सकते हो। ओके सो फाइन, अब एरर आने की बजाय मीन्स आपका प्रोग्राम अचानक से बंद होने के बजाय you found here an error, ठीक है, ये ये वाली कभी-कभी हमारे पास में तब भी होता है, जैसे कि अगर अपनी एक फ़ाइल ओपन करते हैं, लेट्स से कि मैं एक फ़ाइल ओपन करती हूँ, मैंने फ़ाइल लिखी ओबामा, मेरे पास कोई ओबामा नाम की फ़ाइल नहीं है, ठीक है। The mode is R mode because we know that कि अगर ये डब्ल्यू होता या ए होता तो नई फ़ाइल क्रिएट कर देता। ओके वन सेकेंड, तो अब मैं इसको कर रही हूँ तो इसने कहा फाइल फाइल हमें मिली नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पर, आप यहाँ पर इस हिस्से को जहाँ पर आपको लग रहा है तो आप इसको try and then what you can do except, और अगर आपको एरर का नाम पता है तो आप यहाँ पर दे दो, ठीक है, तो file not found, so simply this message will come अगर उसको फाइल नहीं मिली, instead of coming an error, right. तो ऐसे ही हमें जब रन टाइम एरर यहाँ पर मिला तो हमने क्या किया, इसका यूज़ कर लिया, ठीक है। तो ट्राई और हमारा जो है ये तब आता है जब हमें एक्सेप्शंस जनरेट होती हैं, ठीक है। तो जब आपने फाइल नॉट फाउंड है तो आपको यस, आपने जहाँ वहाँ वहाँ आप इसको यूज़ कर सकते हो सिंपली, ठीक है। ओके ओके, तो अभी मैंने आपको क्या चीज़ें बताई, मैंने वे नंबर वन बताया, उस वे के अंदर आप क्या करते हो, सारा डेटा अपेंड में एक अपेंड के थ्रू एक नेस्टेड लिस्ट में एक ही साथ ले लेते हो और लूप के बाहर आकर के उसको फाइल में डंप कर देते हो, ठीक है। That's the way. Another way you have कि आप एक एक करके डेटा को डंप करते जाएं, ये भी कूल है, बट इसमें एक एक करके डाला है तो निकालना भी है जो पड़ेगा, ठीक है। ओके सो उस टाइम पर रीड करते टाइम अगर आप ऐसा करते हो तो कूल है, मतलब आपको एरर आने वाली है इसके अंदर, क्योंकि एक एक करके जब डेटा को डाला तो एक एक करके निकालना पड़ेगा, है ना। तो फिर आप ये भोले से बच्चे की तरह रोने लग जाओगे। रोने तो नहीं लगोगे बट येस इसके भी आंसू नहीं आ रहे, बट मतलब हिम्मत पूरी है इसकी, है ना। तो हाँ, हमारा भी कुछ फेस हो जाएगा ऐसे, क्योंकि जब हमें एक्सेप्शन जनरेट होगा तो हम फिर ट्राई का यूज़ करेंगे, उस हिस्से में हम ट्राई लगा देंगे जहाँ पर हमें लग रहा है, ठीक है। Okay so that's the way जो मैंने यहाँ पर आपको बताया कि एक साथ डेटा को कैसे हम डाल सकते हैं अपनी फाइल में और एक ही साथ हम कैसे निकाल सकते हैं, and what's the use of try and except, और सारे तरीके आपको बता दिए, ठीक है। अब इन सारे तरीकों को आप ज़रूर प्रैक्टिकली घर पे करके देखना एंड नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा। ओके एंड uh, चलिए फिर मिलते हैं आपको अगली क्लास के अंदर, ठीक है। एंड येस, भूल मत जाना to subscribe the channel. Bye.